अमिर जी एक सवाल और इस चुनाओं के पहले दो सीम जो है अरेस्ट हुए हैं केजरिवाल जी अरेस्ट हुए वो तो अभी भी मुख्यमंत्री हैं एमन सुरेन जी अंदर हैं तो आज सुप्रीम कोट ने एडी से टाइमिंग आफ अरेस्ट पर क्वेस्टन उठाया है तो इस वह समन में अगर आये होते तो चुनाओं के छे महिना पहले एरेस्ट हो जाते बहुत बार समन्स दिया गया वह आये ही नहीं अब उनकी धर्मपत्नी सुनीता केजरिवाल जी कह रही है कि उनको इंसुलन नहीं दिया जा रहा है वहां पर उनको ठीक से रखा नहीं जा रहा ह एक दिया जील डिल्ली सरकार के अंतरगत आता है कि जिसके मुख्यमंत्री केजरिवाल जी है तो क्या उनको माने की साध्यीत्स वह स्वैम कर रहे हैं तो कहते हैं कि वह डीजी प्रिज़न जो है वह वो दिल्ली पूलिस को शाइद रिपोर्ट करता है जरा भी नहीं से बात कर रही है हर बार नारा लगाती है कि BJP सिर्फ EVM की वज़े से चुनाव जीतता है अब आप लोग One Nation One Election की बात कर रहे हैं यह लोग EVM की बात कर रहे हैं दिसको आप क्या यह कर पाएंगे से बात कर रहूल गांदी जी जो बोलते हैं वह सोच विचार कर नहीं बोलते हैं अगर हम EVM के कारण जीतते हैं तो तिलंगाना में क्यूं हरे तमिलनाड में क्यूं हारे है केरल में सालो से क्यूं हरे है हिमाचल में क्यूं हरे है बंगाल में क्यूं हरे यह तो रहूल गांदी ने स्पस्ट करना चाहिए कि कि इविएम से आय कि तभी सपत माई लेंगे करते हैं तो नए कपड़े पैंड कर सपत ले लेते हैं हारते हैं तो इयम ठीकरा फोरते हैं कि स्थेटी रात दिल सरक जब हारते हो तो इयम न कारा है क्या धेस की जनता इसको समति है मगर मुझे तो आश्चरे हो रहा है इतनी बड़ी पार्टी अपने नेता के एडवाइजर क्यों नहीं बदलती है मैं दूर से देखता हूं मुझे आश्चरे होता है खेर छोड़िये वो उनकी पार्टी का सवाल है One Nation, One Election हमारा संकल्प पत्र का मुद्दा है और हम उसको जमिन पर उताने का पूरा प्रयास करेंगे अगला चुनाव दोहजार उनतेस One Nation, One Election होगा देखे तो संसत को नेने करना है परन्तु भारतिये जन्ता पार्टी जरूर प्रयास करेगी और उसको जमिन पर उतारेगी अमिजी थोड़ा हटते हैं कुछ अंतराश्री मुद्दो पर भी बात करते हैं वाशिंग्टन पोस्ट पर एक आर्टिकल आया है उसमें जो है उन्होंने कहा है कि रॉ जो हमारी के रिपोर्ट के आधार पर नहीं सोचना चाहिए अगर कोई कॉंक्रीट आरोफ है तो इजन्सिया उसका जवाब देगी अगर कोई सरकार डिप्लोमेटिक मेथड से हमारे साथ चर्चा करती है तो इसका जवाब देंगे कैनेडा में निजर के मर्डर पर भी ये बात हुई थी कि जो है ऐसे आरोफ मीडिया में लगने से मैं नहीं मनता कोई गंवीर सवाल खड़े होती है इसी से जड़ा हुआ एक और रिपोर्ट आई थी वो गाडियन पब्लिकेशन में थी उसमें था कि पाकिस्तान में बीस टेरोरिस्ट को जो है इंडिया इंडिया ने फिर रौ की बात थी कुछ लोगों को इस्तेमाल करके वहाँ पे उनको मारा टेरोरिस्ट को वहाँ पे मारा पाकिस्तान सौयल में इसको आप क्या कहेंगे दिखें किसने मारा ये तो डूणने का सवाल है परन्तु मैं एतना निश्चित रुप से मानता हूँ कि ये तो एक्सपोस हुई गया कि प्रण निश्टन मंत्री जी भी कह रहे हैं आपके काफी वरिष्ट नेता भी कह रहे है कि अब ये भारत वह भारत नहीं रहा जो कि ख़़ा होके साइड से तमाशा देखेगा ये भारत वह जो घर में घुस कर मारता है इस पर आपका क्या प्रणी कि रुप से सर्जीकल तमाम आर्टिकल आ रहे हैं जो कि भारत में इलेक्टोरल और्टोक्रसी ताना शाही तमाम तरह की बाते करते हैं इसको आप कैसे देखते हैं क्या कोई इसमें ये इलेक्षन के समय में ये जो बार-बार तीन-चार पिछले तीन-चार मेहनों में आता है इसमें कोई आप साजि तीनों दुनिया में सबसे ज़्यादा ट्रांसपरेंट है सबसे ज़्यादा विश्वस्ति है अभी जी कश्मीर पर एक सवाल क्या काश्मीर पर बीजेपी कश्मीर में चुनाओ लड़ेगी आप ने कहा है कि आप आप वहाँ पर आवाम का दिल जीतना चाहते हैं तो यह सीधा सवाल है इसका आप क्या जवाब देंगे अभी पार्टी ने ताई नहीं किया है, पार्टी ताई करेगी, परन्तों हम जम्मू में परंपरागत रुप से लड़ते ही रहें। कॉंग्रेस एक बात और कह रही है, कह रही है कि ये इसको लोकतंत्र की हत्या का वो दे रही है, कह रही है कि मुकेश दलाल निर्विरोध जो है चुन लिये गए सूरत से, अभी इन दोर में भी ऐसा हुआ है। कारकरता हार देखकर मैदान से भाग जाता है, इसमें भाठी जन्दा पाटी क्या कर सकती है इनके उमेदवारों को टिकाने का काम हमारा नहीं है, उनका है। अभी एक बुद्दा और आज उठा है, जो है कि कैनेडा के प्रधान मंत्री जस्टिन टूडो एक भारत विरोधी सभा अटेंड कर रहे थे, जहां खालिस्तान के नारे लगे, प्रो खालिस्तान नारे लगे, वहाँ पे प्रधान मंत्री और कुछ कैबनेट मिनिस्टर्स क जो है पोस्टर लगे जिसको कि कहा यह वॉंटेड हैं, इसको आप कैसे देखते हैं, इसको क्या भारत सरकार ने वहां के रागदूत को आज समन किया था, और उनसे एक्स्प्लिनिशन भी मांगा गया है, नाराजगी भी हमारी व्यक्त किया है, तो इस पर और कोई कारवाह कि अभी इसका जवाब आने के बाद आगे बात होगी, हमिजी आप इतना दौर कर रहे हैं, आज तीन अलग अलग प्रदेशों से यहां आएं, उसके बाद आपने हमको इतना समय दिया, कल भी मैंने सुना है कि तीन राजियों में जा रहे हैं, इसको आप कैसे इस तरह का प आप पोजेशन की नीद उड़ाने में के लिए आप जाने जाते हैं, आप सो पाते हैं कि नहीं, मैं कभी नेगेटिव सोच के साथ काम नहीं करता, मैं मेरी पार्टी को जिताने के लिए काम करता हूँ, हाँ, इससे किसी की नुइन दूरती है, तो वो उनका प्रॉब्लम है मेरी पार्टी को जिताना, मेरी पार्टी के लिए काम करना, यह मिरा दाई तो है, और मैं उसको बहुत अच्छे तरह के से करता हूँ, अमिर जी आप हमारे संग जुड़े, आपने हमारे सवालों का जवाब दिया, साबर मती तक तक आप आए, और यहाँ पे आपने हमसे बाच्छीत की, उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, धन्यवाद रहों जी